हेलो नमस्कार दोस्तों, सपोज़ कीजिए कि आपकी गर्लफ्रेंड या क्रश आपसे बोल दे कि मुझे तो एक्शन मूवीज़ पसंद है, क्या तुम्हें पसंद है? तो तुम जाहिर है बोलोगे हाँ मुझे तो भाई पसंद है। फिर वो आपसे पूछेगी अच्छा तो भाई कौन कौन सी पसंद है? तो मैं आज आपके लिए बताने वाला हूँ एक ऐसी लिस्ट जिसको बता देंगे ना आप तो आपकी जीएफ पक्का इम्प्रेस हो जाएगी। ट्वेंटी ट्वेंटी में रिलीज़ हुई एक्सट्रैक्शन। आपने अगर थॉर को बिना ड्रेस के एक्शन करते हुए नहीं देखा है तो ये मूवी आपके लिए सुपर्ब रहेगी। क्रिस हेम्सवर्थ लीड रोल में दिखे हैं और इस लीड रोल को आप देखने के बाद इनकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकोगे। नंबर टू पे है tenet. ट्वेंटी ट्वेंटी टू में रिलीज़ हुई, क्रिस्टोफर नॉलन के डायरेक्शन में रिलीज़ हुई एक माइंड ब्लोइंग एक्शन मूवी। इस मूवी के अंदर टाइम ट्रेवल के कॉन्सेप्ट को दिखाया गया है, साथ ही साथ सस्पेंस भी है जो कि बहुत अच्छे से दिखाया गया है। तो नंबर थ्री पे है the Falcon and the Winter Soldier. M C U के फ़ैन हो भाई अगर तुम, तो तुम्हारे लिए बहुत अच्छी मूवी साबित रहेगी। अगर अगर फैल्कन और विंटर सोल्जर के फ़ैन हो तो भाई तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। अगर तुम मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के भी हो तो ये मूवी तुम्हारे लिए भी अच्छी रहेगी। नंबर फोर पे है a quiet place part two. Part one ठीक था बट मुझे पार्ट टू ज़्यादा अच्छा लगा है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन में रिलीज़ हुई थी ये movie a quiet place part two. एक ऐसी मूवी, सस्पेंस मूवी, एक थ्रिलर मूवी है। इस मूवी में एमिली ब्लंट आपको लीड रोल में देखकर बेहद पसंद आएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त रोल किया है, बहुत ही डिसेंट सी एक्टिंग की है, बहुत अच्छा लुक रहा है। नंबर फाइव पे बात करेंगे the King's man. Twenty twenty one में रिलीज़ हुई ये मूवी एक बहुत ही बियॉन्ड इमेजिनेशन मूवी। इसमें बहुत अच्छा एक्शन है, काफ़ी अच्छा एडवेंचरस देखने को मिलता है। इस मूवी में राल्फ फिनिस लीड रोल में दिखेंगे, वाकई देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई और मूवी सजेस्ट करनी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, या फिर आप इन सारी मूवीज़ में कोई भी मूवी देख चुके हैं या सारी ही देख चुके हैं तो इनमें से आपकी कौन सी फेवरेट है ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपका फीडबैक हमें इंस्पायर करता है और हम आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाते रहते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।